आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का पार्ट 28, जिसमें हम कवर करने वाले हैं रायसेन ज़िले को। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और जो भी दोस्त नए हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए शुरू करते हैं। रायसेन जिला, तो रायसेन भोपाल संभाग का जिला है और इसके अंतर्गत आठ तहसीलें शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट है सांची। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। सांची यहाँ पर सम्राट अशोक द्वारा निर्मित बौद्ध स्तूप है। दोस्तों सांची में कौन सा स्तूप है? तो बौद्ध स्तूप है। और सांची यूनेस्को के विश्व धरोहर में 1989 को शामिल किया गया था। कब शामिल किया था? तो उन्नीस सौ नवासी में। और यहाँ के शिलालेख जो हैं वो ब्राह्मी लिपि में है। दोस्तों सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रायसेन की सांची में बौद्ध यूनिवर्सिटी भी स्थापित की गई है। तो बौद्ध यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित की गई? तो रायची रायसेन के सांची में। चलिए नेक्स्ट है, सांची का प्राचीन कालीन नाम क्या था? तो कांकड़ा या बौद्ध श्री पर्वत। दोस्तों यहाँ पे बौद्ध भी होगा, क्या था? बौद्ध श्री पर्वत नाम था या कांकड़ा इसका सांची का प्राचीन नाम। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भीमबेटका। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये भीमबेटका, यह एक प्राग ऐतिहासिक काल का पुरातात्विक स्थल है। दोस्तों आदि भीमबेटका की गुफाओं से आदि मानव की चित्रकारी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है यह भीमबेटका, नोट कर लीजिएगा। यह प्राग ऐतिहासिक काल का पुरातात्विक स्थल है और भीमबेटका की गुफाओं से ही आदि मानव की चित्रकारी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और भीमबेटका जो अब्दुल्लागंज रायसेन जिले में स्थित है और इसे विश्व धरोहर में कब शामिल किया गया? तो वर्ष 2003 में इस गुफा को विश्व धरोहर में शामिल किया गया। चलिए नेक्स्ट है, सर जॉन मार्शल ने पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना कहाँ की? तो रायसेन जिले में की है। सर जॉन मार्शल ने पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना कहाँ की? तो रायसेन जिले में की है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है कुमरा गांव। यहाँ से बेतवा नदी का उद्गम होता है। दोस्तों रायसेन के कुमरा गांव नामक स्थान से बेतवा नदी का उद्गम स्थल होता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हलाली परियोजना, जिसका वैकल्पिक नाम क्या है? तो सम्राट अशोक सागर परियोजना भी है। और यह बृहद सिंचाई परियोजना विदिशा एवं रायसेन की संयुक्त परियोजना है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है हलाली परियोजना, जिसका अन्य नाम क्या है? सम्राट अशोक सागर परियोजना, और यह विदिशा और रायसेन की संयुक्त परियोजना है। चलिए नेक्स्ट है राज रायसेन के भोजपुर नामक स्थान पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग स्थापित है, जिसे पूर्व का सोमनाथ कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।
नेक्स्ट है रातापानी अभ्यारण्य प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित एकमात्र अभ्यारण्य है और यह कहाँ है? तो यह अभ्यारण्य रायसेन जिले में है। दोस्तों रायसेन जिले में रातापानी के अलावा यहाँ पर सिंधारी अभ्यारण्य भी स्थित है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। रायसेन जिले में स्थित रातापानी अभ्यारण्य जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित एकमात्र अभ्यारण्य है। और बात करें हम दोस्तों कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है, तो वह राला मंडल अभ्यारण्य है और वो कहाँ पे स्थित है? इंदौर में, और उसकी स्थापना 1989 को की गई थी, ध्यान में रखिएगा। और सब प्रदेश का ही सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है, तो वो नौरादेही अभ्यारण्य, ये कहाँ पे है? सागर में है। दोस्तों एक बार हम जिले वाइज पूरे मध्य प्रदेश समान ज्ञान को ख़त्म करेंगे, उसके बाद हम सेपरेट भी कवर करेंगे मध्य प्रदेश की नदियाँ, नदियों के किनारे बसे हुए शहर, मिट्टी, जलवायु, अभ्यारण्य, और दोस्तों इसी प्रकार से टॉपिक टॉपिक वाइज हम इनको भी कवर करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रायसेन के मंडी द्वीप में देश का पहला ऑप्टिकल फाइबर कारखाना स्थापित किया गया है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। यह मध्य प्रदेश और भारत दोनों का पहला ऑप्टिकल कारखाना कहाँ स्थापित है, तो वह रायसेन में है। चलिए नेक्स्ट है, रायसेन जिले में बादल महल, राजा रोहित महल, इत्र महल स्थित है और रायसेन के किले को 1542-43 में शेरशाह सूरी ने राजा पूरनमल से छीन लिया था। दोस्तों वैसे ये तीनों महल ध्यान रखिएगा कि रायसेन में कौन सा है, तो बादल महल, राजा रोहित महल और इत्र महल स्थापित हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट है मंडी द्वीप। दोस्तों यह रायसेन जिले का औद्योगिक नगर है। दोस्तों रायसेन जिले का औद्योगिक नगर क्या कौन सा है, तो वह मंडी द्वीप है। चलिए नेक्स्ट है, देश का पहला शिव संग्रहालय रायसेन जिले के भोजपुर में स्थापित किया गया है। दोस्तों नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का यानी कि देश का पहला शिव संग्रहालय रायसेन जिले के भोजपुर में स्थापित किया गया है। चलिए नेक्स्ट है, मृगेंद्र नाथ की गुफाएं पाटनी रायसेन में स्थित है। मृगेंद्र नाथ की गुफाएं कहाँ स्थित है, तो वह पाटनी रायसेन में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, तमोट प्लास्टिक पार्क की स्थापना रायसेन जिले में की गई है। दोस्तों कौन से प्लास्टिक पार्क की स्थापना, तो तमोट प्लास्टिक पार्क की स्थापना कहाँ की गई, रायसेन जिले में की गई है। चलिए नेक्स्ट है, पर्यटन विभाग द्वारा रायसेन जिले में भोजपुर महोत्सव का आयोजन किया जाता है। दोस्तों भोजपुर महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो वह रायसेन जिले में, और किसके द्वारा आयोजन किया जाता है, पर्यटन विभाग के द्वारा, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जी दोस्तों नेक्स्ट है, रायसेन जिले में तीन सिंचाई परियोजना कार्यरत है। कौन कौन सी, तो पहला है बारना सिंचाई परियोजना, दूसरा अशोक सागर हलाली परियोजना, तीसरा नर्मदा घाटी परियोजना। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। बारना सिंचाई परियोजना, अशोक सागर परियोजना जिसे हलाली परियोजना भी कहते हैं, और दोस्तों ये परियोजना जो है ये संयुक्त परियोजना है, बहुउद्देशीय परियोजना कही जाती है क्योंकि यह विदिशा और रायसेन की संयुक्त परियोजना है, ध्यान में रखिएगा।
और नर्मदा घाटी परियोजना। चलिए नेक्स्ट है, यहाँ पर फरीदुल्लाह की दरगाह स्थित है। कहाँ पर? रायसेन जिले में फरीदुल्लाह की दरगाह भी स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, रायसेन के वनगामा में प्रसिद्ध प्रागैतिहासिक शैलचित्र स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं रायसेन जिले के पर्यटन स्थल को। तो यहाँ पर स्थित है सांची स्तूप और इसका संबंध बौद्ध धर्म से किसने बनवाया? सम्राट अशोक ने। अशोक स्तंभ ये किस लिपि में? ब्राह्मी लिपि में, ध्यान रखिएगा। बौद्ध विहार, ग्रेट बाउल, गुप्ता मंदिर, शिव संग्रहालय, भोजेश्वर मंदिर, भीमबेटका की गुफाएं यहाँ आदि मानव के गुफाओं में आदि मानव के शैलचित्र के साक्ष्य प्राप्त है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, और रायसेन का किला, दरगाह शरीफ आदि यहाँ के धार्मिक एवं पर्यटन स्थल है। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन प्राप्त हो। चलिए मिलते हैं मध्य प्रदेश के नए ज़िले के साथ नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।